नमस्कार दोस्तों, आप सभी दर्शकों को मेरे चैनल Indian train की जानकारी में स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग सभी अच्छे होंगे। आज जो नई ट्रेन जानकारी है वह है pawan express. हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे यह गाड़ी कहां से कहां तक चलती है, कितने बजे चलती है और कितने बजे पहुंचती है, साथ में इसमें कुछ कौन सी है और इसकी किराया की बात इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे। यह सब जानकारी देने से पहले अगर आप लोग मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालने पर आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, pawan express का गाड़ी नंबर 11062 है। यह गाड़ी jaynagar से मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस के बीच में सप्ताह के सातों दिन चलती है। jaynagar से मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस के बीच की दूरी 1942 किलोमीटर है। यह गाड़ी इस दूरी को 35 घंटा 15 मिनट में पूरा करती है। इस गाड़ी का एवरेज स्पीड 55 किलोमीटर पर घंटा है और मैक्सिमम स्पीड 130 किलोमीटर पर घंटा है। इस गाड़ी में LHB coach लगी हुई है। इस गाड़ी को मध्य रेलवे जोनल ऑपरेट करती है। यह गाड़ी jaynagar से चलकर Darbhanga junction, Samastipur junction, Muzaffarpur junction, Hajipur junction, Chhapra, Ballia, Ghazipur city, Varanasi junction, Prayagraj junction, Satna, Katni, Jabalpur, Itarsi junction, Bhusawal junction, Nashik road, Kalyan junction होते हुए मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस को जाती है। यह गाड़ी jaynagar से दोपहर 1:10 पर 4 नंबर प्लेटफॉर्म से चलती है और 35 घंटा 15 मिनट का यात्रा तय करते हुए मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस को दूसरे रात 12:25 पर 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर पहुंचती है। इस गाड़ी में कोच की बात करें तो इसमें second AC, third AC, sleeper class और जनरल के कोच लगाए गए हुए हैं। इस गाड़ी के टिकट किराया की बात करें जो कि jaynagar से मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस के बीच तक का है, सेकंड AC 2865 रुपया, थर्ड AC 1790 रुपया, स्लीपर क्लास 740 रुपया और जनरल टिकट 440 के करीब है। इस गाड़ी का सटीक टिकट किराया जानने के लिए रेलवे के काउंटर में आप लोग जाकर पता कर सकते हैं। दोस्तों, pawan express की जानकारी यहीं समाप्त हुई। और भी किसी ट्रेन की जानकारी चाहिए तो कमेंट करके बताएं। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।